हेलो फ्रेंड्स, तो आज मैं बात करने वाला हूँ Government Polytechnic nagpur इस कॉलेज के बारे में, जो कि एक बहुत ही अच्छा गवर्नमेंट कॉलेज है जहाँ से आप पॉलिटेक्निक कर सकते हो। तो इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ इस कॉलेज की पूरी डिटेल्स, जैसे कौन सी यहाँ पे Branches है जहाँ से आप डिप्लोमा कर सकते हो, फ़ीस स्ट्रक्चर क्या है और भी बहुत कुछ। इसके अलावा एक ऐसा कॉलेज है जिसमें एक ऐसी ब्रांच इस साल से ऐड होने वाली है जो आपको पूरी महाराष्ट्र में कहीं भी नहीं मिलेगी। तो ये वीडियो को ज़रूर एंड तक देखना ताकि आपको वो सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाए। और अगर आप इस चैनल पर न्यू हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा इस ताकि आपको हर वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलते रहे। तो सबसे पहले हम बात करेंगे इस कॉलेज के लोकेशन के बारे में गाइस। तो ये आता है नियर मंगलवाड़ी बाज़ार, सदर रोड, Nagpur, और पिन कोड यहाँ पे दिया है। तो यहाँ पे आपको अगर आना जाना है तो ट्रांसपोर्टेशन का सब सारी फैसिलिटीज़ अवेलेबल होती है, तो आपको ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। अब हम बात करते हैं इस कॉलेज के बारे में। तो ये कॉलेज बहुत ही पुराना कॉलेज है गाइस। ये इस्टेब्लिश हुआ था 1914 में, तो अब तक इसको 100 से भी ज़्यादा साल हो गए हैं इस्टेब्लिश होके। ये एक ऑटोनॉमस कॉलेज है और ये एफिलेटेड है ए आई सी टी ई से और डी टी ए से, तो ऑटोनॉमस है तो एक बहुत ही अच्छी बात है। और इसका जो कैंपस है वो 22 एकर्स का है, तो वो भी ठीक ठाक कैंपस है। अगर आपको यहाँ पे एडमिशन लेना है तो यहाँ पे कोई ऐसी एंट्रेंस एग्ज़ाम नहीं होती है, यहाँ पे आपका डायरेक्ट एडमिशन हो जाएगा टेंथ के मार्क्स पे बेसिस पे। वो बस राउंड होता है, आपको फॉर्म भरना पड़ेगा वहाँ पे जाके और देखना पड़ेगा कि आपका नाम आता है या नहीं आता है। मेरिट बेसिस पे यहाँ पे आपके एडमिशन होते हैं, तो बहुत ही ईजी प्रोसेस है, आप इजीली यहाँ पे एडमिशन कर सकते हो। अब हम देखेंगे कि इस कॉलेज में कौन सी Branches है जिनमें आप डिप्लोमा कर सकते हो। तो आप कर सकते हो diploma in automobile engineering, civil engineering, computer engineering, electrical, electrical and telecommunication, और एक है electrical and telecommunication only for females, फिर information technology, mechanical engineering, metallurgy, mining and mine surveying, packaging technology, textile manufacturing, travelling and tourism. तो इतनी सारी Branches है यहाँ पे अवेलेबल जिसमें आप डिप्लोमा कर सकते हो। और एक नई ब्रांच ऐड होने वाली है तो वो मैं आपको अगले स्लाइड्स में आपको बताता हूँ। अब हम देखेंगे इस कॉलेज का फ़ीस स्ट्रक्चर जो कि बहुत ही अच्छा है। तो देखिए first year, second year, third year मैंने तीनों इसके फ़ीस स्ट्रक्चर डाले हैं, तो आपको तीन स्लाइड्स दिखेंगे, ठीक है। तो ये पहली स्लाइड्स है जिसमें फर्स्ट ईयर वाले की फ़ीस है और second year direct second year है, मतलब आप डिप्लोमा डायरेक्ट फर्स्ट ईयर मतलब टेंथ होने के बाद भी कर सकते हो और ट्वेल्थ होने के बाद भी कर सकते हो। तो जब आप ट्वेल्थ होने के बाद करते हो डिप्लोमा तो आप डायरेक्ट सेकंड ईयर में एडमिशन ले सकते हो। तो देखिए फर्स्ट ईयर और सेकंड ईयर की फ़ीस यहाँ पे दी है, तो इसमें ना आपको ट्यूशन फ़ीस नहीं दिखेगी, तो आपको ट्यूशन फ़ीस के बारे में मैं आपको आगे बताता हूँ। तो फर्स्ट ईयर की फ़ीस जाती है ऑलमोस्ट थ्री थाउजेंड के आसपास, मतलब two thousand nine hundred ninety two, और डायरेक्ट सेकेंड ईयर की जाती है two thousand seven hundred seventy eight rupees. Second year की फ़ीस जाती है one thousand six hundred fifty rupees. देखिए इसमें भी ट्यूशन फ़ीस अभी तक ऐड नहीं हुई है।
और जो थर्ड ईयर की फ़ीस होती है वो होती है सिक्सटीन हंड्रेड रुपीज़ और इसमें भी देखिए ट्यूशन फ़ीस का कुछ भी नहीं दिया। तो देखिए ट्यूशन फ़ी उन्हीं को देना है जिनकी कैटेगरी ओपन आती है और जो कैटेगरी से बिलोंग करते हैं O B C S C S T तो उनको ट्यूशन फ़ीस पे नहीं करना पड़ता है। तो जिनकी कैटेगरी ओपन है तो उनको ही ट्यूशन फ़ीस देना पड़ता है, मतलब ये सारी फ़ीस और उसके साथ साथ six thousand rupees as a tuition fee. So आप देख सकते हो कि गवर्नमेंट कॉलेज के फ़ायदे फ़ीस स्ट्रक्चर में आपको दिखते ही, इसलिए इस कॉलेज की फ़ी कम है, बट ओपन वालों को ट्यूशन फ़ी देना पड़ेगा, इसके लिए उनको थोड़ी ज़्यादा फ़ीस पे करना पड़ेगा। तो अब हम बात करते हैं सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट जो होता है प्लेसमेंट्स। तो देखिए डिप्लोमा होने के बाद ज़्यादा प्लेसमेंट्स तो नहीं आते हैं, बट तब भी इस कॉलेज में कुछ कंपनीज आती है। तो सेवनटीन एटीन में चौदह कंपनीज आई थी, उसमें पूरे Branches के मिला के टोटल नाइन्टी फोर स्टूडेंट्स प्लेस हुए थे। 2018 और 19 में सिक्स कंपनीज आई थी और उसमें कुल मिला के 82 बच्चे प्लेस हुए थे। देखिए इसका एवरेज पैकेज की जानकारी तो नहीं थी मेरे पास, बट जो पे प्लेसमेंट्स की थी वो थी, इसलिए मैंने आपको यहाँ पे बताया। और डिप्लोमा के बाद मोस्ट प्रोबेबली बहुत सारे स्टूडेंट्स प्लेसमेंट नहीं लेते, क्योंकि डिप्लोमा के बाद जो भी आपको जॉब ऑफर होती है उनका जो सैलरी पैकेज होता है वो 2.5 से 3 या 3.5 लाख तक ही रहता है, इसलिए बहुत सारे लोग डिप्लोमा के बाद इंजीनियरिंग करते हैं और फिर प्लेसमेंट्स लेते हैं। तो जैसे मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था कि इस कॉलेज में इस साल से एक नई ब्रांच ऐड होने वाली है जो आपको पूरे महाराष्ट्र में कहीं भी नहीं मिलेगी, जिसमें आप डिप्लोमा कर पाओगे। तो इस कॉलेज में इस साल से ऐड होने वाली है मैकेट्रॉनिक्स नाम की एक ब्रांच, जो बनती है मैकेनिक्स प्लस इलेक्ट्रॉनिक्स, ऐसा हम बोल सकते हो। दोनों का अगर हम कॉम्बिनेशन करेंगे तो मैकेट्रॉनिक्स बनती है। तो देखिए ये ब्रांच एक बहुत ही अच्छी ब्रांच है जिसमें आप डिप्लोमा करके आगे बीटेक कर सकते हो या फिर बीई कर सकते हो। तो अगर आपको मैकेट्रॉनिक्स में इंटरेस्ट है और अगर आपको ये कॉलेज चाहिए तो आप इस कॉलेज से मैकेट्रॉनिक्स में डिप्लोमा कर सकते हो। और इस ब्रांच का जो इंटेक है वो बस थर्टी स्टूडेंट्स का है, तो अगर आपको ये ब्रांच चाहिए तो आपको बहुत जल्दी इसके लिए अप्लाई करना पड़ेगा। अगर हम कट ऑफ के बारे में बात करते हैं तो इस कॉलेज का कट ऑफ तो हाई जाता ही है, और अगर आप ओपन कैटेगरी से बिलोंग करते हो तो आपको बहुत ही अच्छा स्कोर करना पड़ेगा अगर आपको एक अच्छी ब्रांच यहाँ पे लेना है तो। और अगर आपको कट ऑफ से रिलेटेड और कोई भी डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर मेंशन कीजिएगा इस, मैं ज़रूर आपके डाउट्स को आंसर करूँगा। तो अगर आपने ये वीडियो यहाँ तक देखा है तो वीडियो को लाइक करना मत भूलना गाइज, और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए ताकि ऐसे वीडियोस आपको देखने मिले। और अगर आपको कोई भी डाउट हो इस कॉलेज से रिलेटेड तो आप ज़रूर कमेंट सेक्शन में मेंशन कीजिए, मैं हंड्रेड परसेंट आपके डाउट को सॉल्व करने की कोशिश करूँगा।